हेलो जी, कैसे हैं आप लोग? Good evening, this is manjeet rawat, your online instructor. So एक बार फिर से वेलकम है आपका Teach Me Cloud के यूट्यूब चैनल पे। नाउ थंबनेल देख के आपको अंदाजा लग गया होगा कि आज हम बात करने वाले हैं AWS Solution architect Associate की वीडियो के बारे में बात करेंगे, जिसमें हम आपको डिस्क्राइब करने वाले हैं वो स्टेप जिसके जरिए आप VPC Peering को कॉन्फ़िगर करते हैं। तो चलिए फटाफट स्टार्ट करते हैं अपना प्रैक्टिकल। AWS पोर्टल पे चलते हैं। उसके पहले अगर आप फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं या पहली बार चैनल पे विजिट किए हैं तो आप Teach Me Cloud के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, क्योंकि ये एक सिंगल यूट्यूब चैनल है जो आपको 100% लाइव प्रैक्टिकल देता है without any skip, without any gap. तो पहले कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं, उसके बाद फिर हम इसका एक छोटा सा प्रैक्टिकल भी देख लेंगे। तो मीनवाइल हम क्या करते हैं, AWS पोर्टल को लॉगिन करा लेते हैं। ये अपने पास A W S dot Amazon dot com, ठीक है, ये अपने पास पोर्टल जो हमने फ्री ट्रायल अकाउंट क्रिएट किया था उस फ्री ट्रायल अकाउंट को लॉगिन करा लेते हैं। और उसके बाद थोड़ा सा कॉन्सेप्ट समझते हैं अपने VPC Peering की सर्विस का, एंड then उसके बाद हम एक कॉन्फ़िगर कर लेंगे प्रैक्टिकल। तो गाइज, जहां तक अगर हम बात करें, लास्ट वीडियो में अगर आपने गो थ्रू किया होगा, VPC वाली वीडियो को चेक किया होगा, तो VPC की वीडियो में हमने आपको डिस्क्राइब किया था कि कैसे आप अपने एनवायरनमेंट में AWS पोर्टल के ऊपर अपना खुद का सेटअप बनाते हैं, नेटवर्क का सेटअप बनाते हैं। उसी सेटअप को थोड़ा सा हम और मॉडिफाई कर रहे हैं, मीन्स उसमें कुछ और सर्विसेज ऐड कर रहे हैं जिसमें हम डिस्कस करेंगे कि VPC Peering है क्या। कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर है, एजेंडा बिल्कुल क्लियर है, AWS VPC Peering। और अगर हम बात करें द वर्क ऑफ VPC, तो VPC का काम जो है बेसिकली गाइज, आई होप कि आपको सबको पता होगा VPC क्या होता है। एक सर्विस है जिसके जरिए हम अपना खुद का नेटवर्क एनवायरनमेंट बनाते हैं AWS पोर्टल के ऊपर। वर्चुअल प्राइवेट क्लाउड इसका नाम है। इसके अंदर जो कंटेंट है, जो कंपोनेंट हैं, जो हेल्प करते हैं VPC क्रिएट करने के, वो ऑलरेडी हम कवर कर चुके हैं। यहाँ पे हम बात करने वाले हैं पेयरिंग के बारे में। तो समझ लेते हैं कॉन्सेप्ट इसका कि पेयरिंग है क्या। छोटा सा एग्जांपल, मान लीजिए आपके पास ये दो डिफरेंट VPC आपने बना रखा है। एक आपने VPC बना रखा है with name of VPC one and another जो VPC अपने पास वो है VPC टू। दोनों की जो आईपी एड्रेस आपने डिसाइड की है, जो दोनों की आईपी एड्रेस आपने कॉन्फ़िगर की है 1.0 और स्लैश करके आपने 26 लगा दिया है। यहाँ पे आपने क्या किया, 10.0.0.0 स्लैश करके आपने 26 यहाँ पे भी मेंशन कर दिया। अब आप कहीं ना कहीं देख रहे हो कि दोनों की जो VPC की एड्रेस स्पेस हमने कंटेन कर रखा है, दोनों एड्रेस स्पेस एक दूसरे से बिल्कुल अलग है। इट मीन्स दैट अगर हम इस VPC में कोई वर्चुअल मशीन क्रिएट करेंगे, इंस्टेंस को क्रिएट करेंगे, तो उसकी जो प्राइवेट आईपी एड्रेस होगी वो 92 से स्टार्ट होगी। यहीं पे अगर हम दूसरे VPC के अंदर कोई इंस्टेंस को क्रिएट करते हैं तो उसकी जो प्राइवेट आईपी एड्रेस स्टार्ट होगी वो 10.0.0 की। बिल्कुल। तो जहां तक अगर हम बात करें नॉर्मल नेटवर्किंग बेस की, बेसिक नेटवर्किंग, बेस नेटवर्किंग की बात करें, तो दोनों मशीनें आपस में कम्युनिकेट नहीं करेंगी, क्योंकि दोनों ही कंप्यूटर सिस्टम आपके जो हैं different IP address, even class ही चेंज है।
ए क्लास की आईपी और सी क्लास की आईपी में बहुत ज़्यादा गैप है, दोनों की मशीनें आपस में कम्युनिकेट नहीं होंगी। लेकिन अगर आपने ये एक्टिविटी क्लाउड पे कर रखी है तो अपने पास एक छोटी सी सर्विस है जिसको हम बोलते हैं VPC Peering, और इस VPC Peering सर्विस के ज़रिए हम दोनों के बीच में कम्युनिकेशन कर सकते हैं। तो ये प्रॉपर हो गया एजेंडा, ये अपने पास हो गया। कॉन्सेप्ट की बात करें तो आप कहीं ना कहीं बोल सकते हो थ्योरेटिकल पार्ट में, अगर सिर्फ आपसे पूछा जाए कि VPC Peering है क्या, तो आप डिस्क्राइब कर दीजिए कि जब अपने पास मल्टीपल VPC हैं और उन मल्टीपल VPC में अलग-अलग वर्चुअल मशीन इंस्टेंसेस या कोई भी सर्विसेज आपने कंटेन कर रखी है and you want to make a connection between each other, दोनों के बीच में कम्युनिकेशन करना है आपको, दोनों के बीच में पिंगिंग करनी है, तो VPC Peering हमें कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा। एजेंडा बिल्कुल क्लियर है। हम यहाँ पे फटाफट एक VPC 1 बना लेते हैं, दूसरा VPC 2 बना लेते हैं, दोनों के बीच में कम्युनिकेशन करके देखते हैं, दोनों के बीच में हम पेयरिंग को इस्टेब्लिश करके देखते हैं। साथ ही साथ जितने भी कंपोनेंट आएंगे इसके अंदर, जितनी भी सर्विसेज आएंगी जो हेल्प करेंगे VPC बनाने के लिए, उनके बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो चलिए, पोर्टल अपना रेडी है, पोर्टल को लॉगिन कराने की देरी है बस, तो लॉगिन करा लेते हैं हम यहाँ पे। ओके, और उसके बाद हम क्या करेंगे, पहला ही एजेंडा रहेगा, पहला ही स्टेप रहेगा कि हम पहले VPC 1 बना लेते हैं, उसके बाद फिर VPC 2 बनाते हैं, दोनों VPC को आपस में कम्युनिकेट करेंगे। एक एक स्टेप बिल्कुल क्लियर तरीके से हम कोशिश करेंगे समझाने की। फिर भी अगर आपको डाउट या क्वेश्चन लगता है तो आप क्वेश्चन पुटअप कर देना कमेंट में, डेफिनेटली हम रिप्लाई करेंगे और उसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, चलिए ये Networking का पार्ट आ गया। Networking के पहले पेज पे हम VPC पे हैं, तो फटाफट ओपन करा लेते हैं VPC के पेज को, और यहाँ पे हम देखते हैं कि कितनी एग्जिस्टिंग VPC अभी अप, अपने पास अवेलेबल है। अगर है तो ठीक है, नहीं है तो हम दो क्रिएट कर लेंगे। चलिए यो VPC पे आप क्लिक कर दीजिए। लेफ्ट पैनल पे जो स्क्रीन दिख रही है यहाँ पे आपको VPC पे क्लिक करने के बाद लिस्ट मिल जाएगी। ट्रेनिंग VPC हम ऑलरेडी बना चुके हैं, चलिए हम इसको डिलीट कर देते हैं क्योंकि हम चाहते हैं कि कोई भी इसकी स्टेप आपसे मिस ना हो, that's why हम इसको क्या करते हैं डिलीट कर देते हैं ताकि आपको पूरे स्टेप प्रॉपर तरीके से फिर से बता सकें। ठीक है, done, we successfully deleted our VPC। फटाफट एक VPC बना लेते हैं। क्रिएट VPC पे क्लिक करिए, नाम दे दीजिए यहाँ पे क्लास VPC 1, ठीक है ना, थोड़ा सा ऐड कर लेते हैं एक नाम क्लास VPC 1, और यहाँ पे जो इसकी एड्रेस स्पेस की वैल्यू है one ninety two one sixty eight dot one dot zero slash twenty six, ये पूरा हो गया अपने पास एड्रेस स्पेस। टोटल स्पेस है, इसको आप मल्टीपल Subnets में डिवाइड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, बट अभी हम यहाँ पे पेयरिंग एजेंडा है तो हम कुछ भी नहीं करेंगे। VPC pairing class VPC 1 को हमने किया क्रिएट, ये पहला स्टेप। लेकिन इसके अंदर के जो कंपोनेंट हैं वो भी हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि इसके अंदर के कंपोनेंट को हम क्रिएट करें। VPC बनाने के बाद आपने क्या करना है, Subnet पे जाना है जो कि हमने पिछली वीडियो में देख चुके हैं, और यहाँ पे आपको करना है क्रिएट Subnet. सेलेक्ट करना है VPC की, तो फटाफट आप सेलेक्ट कर लीजिए जो अभी रिसेंटली मैं VPC बनाया था। यहाँ पे Subnet का नाम वीएम Subnet, ठीक है ना, वीएम Subnet दे दिया। रेफरेंस नहीं दे रहे हैं, किसी इंडिविजुअल लोकेशन को हम नहीं डिसाइड कर रहे हैं। यहाँ पे जो स्पेस हमने इस्तेमाल किया था ना अभी क्रिएट करते समय, सेम स्पेस को हमने इस्तेमाल कर दिया, पूरा स्पेस हमने इसको दे दिया कि हम कोई भी Subnet नहीं बना बचाना चाहते।
ठीक है, नेक्स्ट करते हैं इसमें everything is okay, create subnet, again click create subnet. थोड़ा सा टाइम लगेगा इसमें क्रिएट होने में। uh, जैसे हमारा Subnet रेडी होता है हम प्रोसीड करते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। Subnet क्रिएट करना है, Subnet हमने क्रिएट कर लिया वीएम Subnet के नाम से, सेम स्पेस दे दिया, ये हो गया सेकंड स्टेप। चलिए रूट टेबल बना लेते हैं और रूट टेबल के अंदर एक दो तीन, इस दो स्टेप हमने फाइनल किए, तीसरा स्टेप है रूट टेबल। अब क्लिक करिए रूट टेबल के ऊपर, कोई सा भी नाम दे देते हैं, मान लीजिए हमने यहाँ पे दे दिया क्लास रूट टेबल। ठीक है, सेलेक्ट करिए अपने VPC को, जो VPC आपने बनाया था क्लास VPC वन के नाम से, सब कुछ क्लियर है, क्रिएट पे क्लिक कर दीजिए आप। तीन स्टेप हो गए। चौथा स्टेप इंपॉर्टेंट है इंटरनेट गेटवे, जिसके जरिए आपका जो रिक्वेस्ट होगी वो आउटसाइड जा सकती है। तो आपने करना है क्रिएट गेटवे, गेटवे दे दीजिए क्लास आई जी डब्ल्यू। ठीक है, ये इंटरनेट गेटवे हो गया आपका, क्लिक क्रिएट। एक सिंगल VPC बनाने में ये सभी कंपोनेंट की रिक्वायरमेंट पड़ती है, तभी आपकी जो वर्चुअल मशीन है उसके अंदर पब्लिक आईपी एड्रेस जाएगी, या फिर आप बोल सकते हो तभी आप अपने इस VPC को अपने रिसोर्स के साथ इस्तेमाल कर पाएंगे। तो उम्मीद है यहाँ तक कोई कंफ्यूजन या कोई डाउट नहीं हुआ होगा। अब चलिए फिर से बाई बैक करते हैं, राउट टेबल पे चलते हैं और राउट टेबल पे एक छोटी सी सेटिंग आपने करनी है, कॉन्फ़िगर इंटरनेट गेटवे ओपन करना है, फिर उसके बाद हमें जाना है राउट टेबल में, राउट टेबल पे देनी है एंट्री। सेलेक्ट करिए अपने राउट टेबल को, क्लास राउट टेबल हमने सेलेक्ट किया था। अब देन क्लिक रूट्स, यहाँ पे देखिए एक सिंगल आईपी एड्रेस आपने मेंशन कर रखी है one ninety two one sixty eight dot one dot zero. Edit करिए, एडिट करने के बाद एक छोटा सा रूट आप इसमें ऐड कर देंगे zero dot zero dot zero slash zero. ठीक है, इससे क्या होगा कि एनीवेयर का सिंबल है, आप कहीं से भी मतलब जो भी इंस्टेंस इसके अंदर रन करेंगे उसमें पब्लिक आईपी एड्रेस असाइन हो जाएगी और आप उसको वर्ल्ड वाइड कहीं से भी एक्सेस कर सकते हैं। एंड टारगेट में आपको सेलेक्ट करना है इंटरनेट गेटवे। ठीक है, तो अभी हमने रिसेंटली क्रिएट किया बट अनफॉर्चुनेटली फाउंड नहीं हो पा रहा है, तो इसके लिए छोटा सा स्टेप हम आपको और फॉलो करना पड़ेगा। चलिए इसको करते हैं क्लोज। आप आएंगे यहाँ पे Subnet पे और Subnet पे देखेंगे हमारा जो आ, अभी Subnet बनाया था वीएम Subnet, उसके अंदर भी आपको एक ऑप्शन मिलेगा राउट टेबल का। ठीक है, तो राउट टेबल पे आप देखो सेम ऑप्शन दिखाई पड़ रहा है one ninety two one sixty eight का। आप एडिट करिए, एडिट करने के बाद आपने करना है एक और राउट टेबल को ऐड। यहाँ पे देखो क्लास राउट टेबल आप ऐड करेंगे। अब आप कर देंगे इसको सेव। क्लास राउट टेबल को आप ऐड करने के बाद सेव करेंगे। Again go to the route table, again select और यहाँ पे एडिट करेंगे। एडिट करने के बाद सेम प्रोसीजर zero dot zero dot zero slash zero और इंटरनेट गेटवे। थोड़ा सा टाइम लगेगा, पेज को हम रिफ्रेश कर लेते हैं। रिफ्रेश करने के बाद वो जो हमने गेटवे बनाया था अभी रिसेंटली वो यहाँ पे सक्सेसफुली हाईलाइट हो जाएगा। तो थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा हमें। यहाँ पे zero dot zero dot zero slash zero I G W internet gateway, wait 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 wait.
ठीक है, थोड़ा सा टाइम लगेगा हमारा ये आई जी डब्ल्यू हाईलाइट होने में। ठीक है, एक छोटा सा स्टेप मिस हो रहा था जो हमने अपने राउट टेबल में अब अभी अगर हम देखें तो राउट कोई भी नहीं आ रहा है यहाँ पे, क्योंकि आपने अपने राउट इंटरनेट गेटवे को VPC के साथ अटैच ही नहीं किया। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले आप अपने इंटरनेट गेटवे पे जाओगे, यहाँ पे देखो क्लास आईजीडब्ल्यू जो बना है वो डी अटैच है। तो डी अटैच के केस में हमें क्या होगा, हमें इसको अटैच करना पड़ेगा, तभी आपके Subnet में जाके हाईलाइट होगा। एक्शन पे जाएंगे, सेलेक्ट करेंगे आईजीडब्ल्यू को और एक्शन पे जाएंगे अटैच टू द VPC. जो भी VPC के साथ आप अटैच करना चाहते हैं, तो हमने यहाँ पे VPC बनाया था क्लास VPC के नाम से, तो यहाँ पे आप कर दीजिए अटैच। अटैच करने के बाद again go to the route table service, select route table, edit option और यहाँ पे add rule, same procedure zero dot zero dot zero to apply and allow for world wide. अब आप देखिए यहाँ पे क्लास आईजीडब्ल्यू ऑप्शन दिखाई पड़ गया, सेव रूट पे क्लिक कर दीजिए। Everything is okay. Subnet में भी इसको वेरीफाई कर लेते हैं। Subnet में क्लिक करने के बाद बीएम Subnet पे आ जाएंगे, राउट टेबल पे जाएंगे, जीरो डॉट जीरो डॉट समथिंग करके आ गया। ये हो गया Subnet वन। अब अगर हम बात करें अपने एजेंडे की, तो कहीं ना कहीं हम ये वाला पार्ट जो है कंप्लीट कर चुके हैं। क्लियर। 192 की आईपी की जो VPC वो हमारी रेडी हो चुकी है, बन चुकी है। अगेन हमने क्या करना है, एक वीएम इसमें जो है ना अटैच कर लेते हैं, एक वीएम को हम कनेक्ट कर लेते हैं। तो मीनवाइल हम चलते हैं अपने EC2 इंस्टेंस पे। ठीक है, लोकेशन अगर हम बात करें तो अपना जो डेटा सेंटर का लोकेशन है नॉर्थ वर्जीनिया है। यहाँ पे एक वीएम को आप क्रिएट कर लेंगे, लॉन्च इंस्टेंस पे जाएंगे और उस वीएम को हम अटैच करेंगे अपने VPC से जो भी रिसेंटली हमने क्रिएट की। तो कोई भी ऑपरेटिंग सिस्टम आप सेलेक्ट कर लो, है ना। यहाँ पे हम फ्री ट्रायल में 2019 ही दिख रहा है, ठीक है, इसको हम क्रिएट कर लेते हैं। थोड़ा सा स्लो होगा क्योंकि फ्री ट्रायल के केस में वन जी बी से ज़्यादा हम क्रिएट नहीं कर पाएंगे, तो दैट्स वाई ये थोड़ा सा स्लो होगा। Free trial, one core C P U, one G B RAM, next configure instance एक बनाना है। यहाँ पे आपको थोड़ा सा वेरीफाई करना पड़ेगा। यहाँ पे आपको पहली चीज़ तो यहाँ पे इनेबल कर देनी है पब्लिक आईपी, और ये जो आपके पास नेटवर्क है ना, नेटवर्क हमें अपना खुद का सेलेक्ट करना है। तो डिफ़ॉल्ट VPC की जगह आपको सेलेक्ट करना है क्लास VPC जो अपने पास हमने अभी रिसेंटली क्रिएट किया। बाकी कोई चेंजेस करने की रिक्वायरमेंट है नहीं। लॉन्च करिए आप इसको और यहाँ पे एक कोई सी भी की आप मेंशन कर दीजिए, लाइक एक बार चेक कर लेते हैं कितने कीज़ अपने पास एग्जिस्टिंग है, तो उसमें से एक सेलेक्ट कर लेते हैं। चलिए वर्डप्रेस टेस्ट के नाम से अपने पास की है, उसी कीज़ को हम इस्तेमाल कर लेते हैं। लॉन्च इंस्टेंस पे चल लेते हैं।
Everything is okay. यहाँ पे हो गया, अपने पास एक इंस्टेंस लॉन्च हो गया जो कि VPC 1 में है, जो कि क्लास VPC के अंदर अवेलेबल है। Again open your another portal, है ना, अनदर विजार्ड नॉट पोर्टल, और यहाँ पे VPC क्रिएट करते हैं जो कि एक डिफरेंट आईपी में रन करना चाहिए। क्लास VPC है, एक और VPC बना देते हैं ट्रेनिंग VPC के नाम से, ट्रेनिंग VPC 2, ठीक है ना। यहाँ पे आप कर दीजिए एड्रेस स्पेस की रेंज one seventy two dot one six one six dot one dot zero slash twenty six, इसको भी मेंशन कर देते हैं। बी क्लास और सी क्लास दो तरी, डिफरेंट तरीके की आईपी का इस्तेमाल करके हम दो VPC क्रिएट कर लेते हैं। गो टू द Subnet, अगला जो स्टेप है वो Subnet क्रिएट करना है, तो यहाँ पे हम क्रिएट, क्रिएट कर लेते हैं एक, अ, दूसरा Subnet. सेलेक्ट योर VPC, तो हमने अभी ट्रेनिंग VPC के नाम से बनाया, और यहाँ पे आप दे दीजिए Subnet का नाम नो रेफरेंसेस के साथ, ट्रेनिंग वीएम Subnet, ठीक है ना। यहाँ पे हमने मेंशन कर दिया, सेम आईपी उठा के रख देते हैं one seventy two dot sixteen dot one dot zero slash twenty six, पूरा हम आईपी स्पेस में प्रोवाइड कर देते हैं एज पर द VPC जो हमने बनाया था, क्रिएट कर देंगे। और क्रिएट करने के बाद अगला step route table, same procedure आपने इस्तेमाल करना है, ठीक है ना। राउट टेबल पे क्लिक करिए, ट्रेनिंग राउट टेबल यहाँ पे मेंशन कर देते हैं। Select your own VPC, training VPC 2 and click create. बिल्कुल सिंपल सा स्टेप फॉलो करना है आपको। Again go to the internet gateway, last step है VPC से related, and create internet gateway, training IGW। पिछली बार हमने क्लास IGW बनाया था, अब यहाँ पे हम बना देते हैं training IGW and click create. तो गेटवे क्रिएट करने के बाद, इंटरनेट गेटवे क्रिएट करने के बाद आपने क्या करना है, इस गेटवे को अपने VPC के साथ अटैच कर दीजिए, क्योंकि अभी आप अगर देख रहे हैं तो यहाँ पे कंडीशन इसकी डी अटैच दिखाई पड़ रही है। Select your VPC, click action, और एक्शन पे क्लिक करने के बाद अटैच टू VPC। किस VPC के साथ अटैच करना है आपको, ट्रेनिंग के VPC से अटैच करना है, क्योंकि इसके पहले जितने भी VPC हैं वो ऑलरेडी किसी न किसी गेटवे से जुड़ चुके हैं, तो अटैच गेटवे कर दीजिए आप। Again we need to click on route table, route table पे आप क्लिक कर दीजिए, ट्रेनिंग राउट टेबल पे सेलेक्ट करेंगे, एडिट करेंगे zero dot zero dot zero slash zero, और यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है इंटरनेट गेटवे टारगेट में, और आपका ये इंटरनेट गेटवे सक्सेसफुली दिखाई पड़ गया। क्लिक करिए सेव पे, उसके बाद फिर से बैक जाना पड़ेगा, थोड़ा सा प्रोसीजर ज़्यादा है बट आसान है समझना। आइए Subnet पे आपको सभी स्टेप के थोड़ी सी ध्यान रखने हैं कि किसके बाद क्या करना है, जिस आप बाकी प्रोसीजर में वही बार बार हमें करना है। राउट टेबल में गए, एडिट राउट टेबल में चलते हैं। एडिट राउट टेबल कर चलने के बाद हम थोड़ा सा चेंजेस करते हैं, अपने राउट टेबल को सेलेक्ट करते हैं, zero dot zero dot T zero slash zero आ गया।
Fine, everything is okay, सब कुछ क्लियर हो चुका है। अपने पास दो VPC हो गए हैं और आपने एक इंस्टेंस बना रखा है, रनिंग की कंडीशन में आ चुका है ये। तो इसको कर देते हैं कनेक्ट, कनेक्ट के बाद आरडीपी, आरडीपी के बाद गेट पासवर्ड। तो हमने जो की रखी थी अभी, जो हमने की क्रिएट की थी, वर्डप्रेस समथिंग करके नाम था ना, तो सर्च कर लेते हैं इस की को। ठीक है, ये हमें थोड़ा सा की का ध्यान रखना पड़ेगा कि जो की आप क्रिएट किए हैं वो सक्सेसफुली अवेलेबल होनी चाहिए। Let me check the key name. Connect पे क्लिक करते हैं, आरडीपी पे चलते हैं, यहाँ पे वर्डप्रेस टेस्ट, ठीक है ना, जो की का नाम है वो है वर्डप्रेस टेस्ट। तो कहीं ना कहीं हमें ये की चाहिए। नो वरी, इसको हम देख लेते हैं अभी, बट पहले उसके हम चेक कर लेते हैं, क्योंकि वैसे भी हमें प्राइवेट आईपी एड्रेस यहाँ पे दिखाई पड़ रही है, पब्लिक आईपी एड्रेस दिखाई पड़ रही है। One ninety two one sixty eight dot one dot forty eight हमें आईपी एड्रेस मिल गई है। एक थोड़ा सा कन्फ्यूजन है क्योंकि फ्री ट्रायल अकाउंट में ये हमें एक से ज़्यादा इंस्टेंस बनाने का ऑप्शन नहीं देगा। सो लेट मी चेक कि हम more than one instance create कर पाते हैं या नहीं, क्योंकि अभी रिसेंटली अमेजोन ने जो है थोड़ी सी चीज़ें चेंज की है। तो हम यहाँ पे एक प्रोसीड करते हैं, ट्राई करते हैं क्रिएट करने की एक और इंस्टेंस। फ्री ट्रायल ही सेलेक्ट करेंगे, नेक्स्ट करेंगे, और आपको यहाँ पे जो दूसरी इंस्टेंस क्रिएट कर रहे हैं आप ना, इसको आप सेलेक्ट कर देंगे किससे, ट्रेनिंग VPC के साथ, और यहाँ पे enable public IP address auto assign, next launch. और थोड़ा सा कंफ्यूजन है, उम्मीद है कि ये क्रिएट होना चाहिए, but let me check. Yes, अभी रिसेंटली क्या है कि अमेजोन ने जो है अभी आ, एक पर्टिकुलर लोकेशन में या एक पर्टिकुलर इन्वायरमेंट में आप एक सिंगल VPC सिंगल इंस्टेंस ही बना पाएंगे। तो आप देखिए यहाँ पे इनिशियलाइजिंग जो है फील्ड है, बट not an issue, हम आपको पेयरिंग बता देते हैं। Subnet में जाएंगे, पेयरिंग करने के लिए सबसे बेसिक सा जो प्रोसीजर है वो ये है कि आपको ये जो एड्रेस स्पेस है ना, ये आपको काउंट कर लेना।
192.168.1.0 एक VPC का एड्रेस स्पेस हो गया। दूसरे का एड्रेस स्पेस हमने रखा था क्या, 172.16.1.0/26। ठीक है, ये दो डिफरेंट तरीके की, आ, के Subnet और आईपी एड्रेस हमने मेंशन किए थे, यूज किए थे अपने VPC Peering बनाते समय। हमें क्या है, पेयरिंग करने के लिए इसमें एक दूसरे पेयरिंग के एड्रेस स्पेस को इन्फॉर्म करना पड़ेगा। मीन्स आप बोल सकते हो कि VPC 1 को आप इन्फॉर्म करेंगे 72 और 72 को इन्फॉर्म करेंगे 192। एक्चुअली ये सेटिंग आपको कॉन्फ़िगर करनी पड़ेगी मैनुअली। तो पोर्टल पे चलते हैं, आपको स्टेप दिखा देते हैं। आप ओपन करेंगे राउट टेबल, दोनों राउट टेबल अवेलेबल हो जाएंगे, दो, एक दूसरे राउट टेबल को आप चेंज कर दोगे। क्लास राउट टेबल पे क्लिक करिए, एडिट पे जाइए, यहाँ पे ऐड रोल पे जाइए। ठीक है, ऐड राउट पे जाने के बाद अभी आप कहाँ पे हो, 192, तो इसका मतलब आपको 172.16.1.0/26 आपको क्या करना पड़ेगा, आ, वेट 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 वेट, ये सेटिंग आपकी होगी एक छोटे से स्टेप के बाद। यहाँ, यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई पड़ेगा हमें VPC Peering का। ठीक है, इसी वाले पैनल पे, राउट टेबल वाले पैनल पे आपको एक ऑप्शन दिखाई पड़ रहा है connection pairing, pairing connection, click करिए आप। सिंपल सा, कोई भी VPC Peering अवेलेबल है नहीं, क्रिएट VPC Peering, कनेक्शन पे जाएंगे, नेक्स्ट करेंगे टेस्ट VPC Peering, ठीक है ना, यहाँ पे आपने क्लिक किया, एक रिक्वेस्टर होगा, एक एक्सेप्टर होगा। तो रिक्वेस्ट आप किसी से भी करा लीजिए। मान लीजिए हमने यहाँ पे रिक्वेस्ट करा दी पहले से, यानी क्लास से 192 जो है रिक्वेस्टर बन गया, और ये जो दूसरा हो गया ये अपने पास हो गया ट्रेनिंग जो हो गया एक्सेप्टर। गाइस ये सेम रीजन में है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर अनदर रीजन में होते हैं तो आप यहाँ पे सेलेक्ट करते हैं और आपको रीजन यहाँ पे सेलेक्ट करते हैं और उस रीजन के अंदर, तो उस रीजन के अंदर आप सेलेक्ट करने के बाद आपको दूसरा VPC Peering दिखाई पड़ जाता। इवन इसी तरीके से अनदर अकाउंट, अगर आपके पास दो डिफरेंट AWS के अकाउंट हैं और उनमें अलग-अलग VPC चल रहे हैं, तो आपने क्या करना पड़ेगा, अनदर अकाउंट देना पड़ेगा, अकाउंट की आईडी देनी पड़ेगी और VPC Peering कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। तो अभी हम बेस से चल रहे हैं, ये पहला VPC Peering है। उसके बाद हम दूसरी वीडियो क्रिएट करेंगे जिसमें हम देखेंगे BP, VPC Peering with another region. अभी तो हम दोनों ही VPC हमारी नॉर्थ वर्जीनिया में है, तो इसलिए हम सेम लोकेशन में चल दे रहे हैं। और देखिए यहाँ पे 192, 172 ऑटोमेटिक ऑप्शन ये दिखाई पड़ रहा है। लेकिन क्या होगा जब आप दूसरे दूसरे लोकेशन में VPC क्रिएट कर रखेंगे तो, तो वो सेकंड वीडियो में हम आपको दिखाएंगे प्रैक्टिकल। आपने करना है क्लिक क्रिएट VPC Peering पे, तो जैसे ही हमारा VPC Peering क्रिएट हो जाएगा वो हम आगे प्रोसीड कर देंगे।
Training peering, you should use a unique name. आपको इसमें यूनिक नेम में इस्तेमाल करना पड़ेगा, तभी ये क्रिएट आपको अलाउ करेगा। ठीक है, तो इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। आपका VPC Peering जो है क्रिएट हो चुका है। आप क्रिएट पे क्लिक करेंगे तो ये सक्सेसफुली दिखाई पड़ जाएगा। एक जो रिक्वेस्टर है वो है यूएस ईस्ट वन में, दूसरा रिक्वेस्टर भी हमारा यू, जो एक्सेप्टर है वो हमारा कहाँ है, यूएस ईस्ट वन में, सेम लोकेशन पे है। VPC क्रिएट करने के बाद थोड़ा सा इंतजार करेंगे, बट अभी देखिए यहाँ पे क्या आ रहा है, पेंडिंग एक्सेप्टेशन। तो आप क्या करेंगे, एक्शन पे क्लिक करेंगे और एक्सेप्ट रिक्वेस्ट कर देंगे। एक्सेप्ट रिक्वेस्ट करने के बाद यस, ये आपका जो है एक्टिवेट हो जाएगा, ग्रीन आ गया, एक्टिव हो गया। अब आप VPC Peering का इस्तेमाल कर सकते हो, सब कुछ क्लियर है। आपने जाना है राउट टेबल में, ठीक है, और अपने राउट टेबल को सेलेक्ट करने के बाद एक दूसरे की आईपी एड्रेस को असाइन कर देना है, एड्रेस स्पेस को असाइन कर देना है। दो एड्रेस स्पेस ऑलरेडी है, एडिट रूट पे जाइए, एडिट पे एड रूट पे जाइए आप, 192 वो में है तो 172 को सेलेक्ट कर लीजिए, डॉट वन डॉट जीरो स्लैश करके ट्वेंटी सिक्स, और यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे टारगेट में पेयरिंग कनेक्शन। तो यहाँ पे हमें दिखना चाहिए पेयरिंग कनेक्शन। आप यहाँ पे देखिए पेयरिंग कनेक्शन ऑप्शन दिखाई पड़ रहा है, सेलेक्ट करेंगे, यही पेयरिंग कनेक्शन क्रिएट किया था, आप क्लिक करिए और सेव कर दीजिए, डन। हमारा जो ये पेयरिंग कनेक्शन था क्लास के लिए ओके हो गया, ट्रेनिंग के लिए आपको करना पड़ेगा। क्लिक करेंगे, एडिट पे जाएंगे, एड रूट पे जाएंगे, सेम उल्टा आईपी एड्रेस, मतलब दूसरे की आईपी एड्रेस जो दूसरा बीनेट है one dot zero slash twenty six, और यहाँ पे हम सेलेक्ट करने वाले हैं पेयरिंग कनेक्शन, सब कुछ ओके और कर देंगे सेव। एवरीथिंग इज फाइन, हमारा VPC Peering बनके तैयार हो गया है। और अगर आप अपने इंस्टेंस को, जो भी इंस्टेंस आपने क्रिएट किया, क्योंकि अनफॉर्चुनेटली हम क्रिएट नहीं कर पा रहे हैं दूसरा इंस्टेंस, तो आप उनको दोनों को कम्युनिकेट कराएंगे तो वो हंड्रेड परसेंट पिंग हो जाएगी। तो गाइज नेक्स्ट वीडियो में हम क्रिएट करने वाले हैं दो डिफरेंट, रीजन में VPC Peering, उसमें हम आपको ये इसका फाइनल रिजल्ट जो है वो हम दिखा देंगे। अभी हम, वीएम नहीं क्रिएट कर पा रहे हैं, इस वजह से रिजल्ट नहीं मिल पा रहा है, बट डेफिनेटली नेक्स्ट वीडियो में हम आपको डिफरेंट रीजन की VPC Peering करके दिखाएंगे, तो उसमें हम डिफरेंट डिफरेंट वर्चुअल मशीन को पिंग करा के कम्युनिकेशन करा के देखेंगे। तो गाइज ये रहा आज का एजेंडा, ये अपने पास ये detail related to VPC Peering. कोई डाउट कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट करिए, डेफिनेटली हम उसको सॉल्व करेंगे। Take care guys, bye bye.